बिग बॉस 14 जिसकी टैग लाइन है अब सीन पलटेगा बिग बॉस ने अब सचमुच में सीन पलट दिया है निकी तमबोली जो बिग बॉस 14 की पहली कंटेस्टन थी जो टीवी सी से कनफर्मड हुई थी अब उनकी ये कनफर्म स्टेटस डेंजर में है बिग बॉस के इस ट्विस से जहां निकी तमबोली को एक शौक लगा है वहीं बाकी घर वाले काफी खुश नजर आए है बिग बॉस का एक नया प्रोमो सामने आया है जिसमें बिग बॉस कह रहे हैं कि निकी बिग बॉस की पहली कंट्फर्म सदर से थी लेकिन अब बिग बॉस घर के बाकी फ्रेशर्स को ये मौका दे रहे हैं ये फैसला लेने का कि निकी को कंट्फर्म सदर से ही रहना चाहिए या उन्हें भी टीवी सी रहो जाना चाहिए जिसके बाद घर के सारे सदर से अपनी अपनी राय वेक्त कर रहे हैं जासमीन भसीन का कहना है कि निकी कंट्फर्म स्टेटर्स डिजर्व नहीं करती हैं वे आये दिन अपने रंग बदलती हैं उनकी पस्नेलिटी चेंज होती रहती है उनकी जबान भी बहुत गंदी है इसके बाद निकी तंबोली के लिए सबसे बड़ा शौकिंग मोमेंट तब आया जब घर में उनके ग्रूप के मेंबर और उनके फ्रेंड्स जान कुमार शानूर और निशान्त मलकानी ने भी उनके अगेंस्ट वोट करके उन्हें घमंडी बताया जान और निशान्त का कहना है कि कन्फर्म स्टेटस पाने के बाद से ही निकी के रंग धंग बदल गया है उनके बात करने का तरीका बदल गया है वो ओवर कॉन्फिडेंट हो गई है वो दूसरों को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ती है अपने दोस्तों को अपने खिलाफ वोट करता देख निशान्त मलकानी और निकी के बीच एक जोरदार बहस भी देखी जा सकती है तो आपको कैसा लगा ये ट्विस्ट हमें कॉमेंट करके कॉमेंट बॉक्स में बताईए कि क्या आपको भी लगता है कि कन्फर्म हो जाने के बाद निकी की परसनालिटी में चेंज आया है और वो अब ओवर कॉन्फिडेंट और घमंडी हो गई है